Hello students and welcome back to the online learning platform of Commerce Nation. तो जिन बच्चों का सपना है कि वो bachelor in library and information science पढ़ें, ठीक है, मतलब वो बेसिकली b.Lib.I.Sc.entrance पढ़ें, तो उन, और mgkvp से वो करना चाहते हैं, मतलब वो बेसिकली चाहते हैं कि वो mgkvp से अपनी b.Lib.I.Sc करें और वो कंफ्यूज्ड हैं कि सर कैसे क्या कोर्सेज वगैरह हैं, तो हम लेके आ गए हैं आपके लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि b.Lib.I.Sc का क्या फीस स्ट्रक्चर है, क्या सब कुछ है, वो देख लेते हैं। तो देखो, अगर आप लोग b.Lib.I.Sc करना चाहते हो तो सबसे पहले इसमें दो सेमेस्टर्स ही रहते हैं बस, और इसका कोड है वो 405 है। बेसिकली जब आपको फी भरते समय में आपको ध्यान, सॉरी, अगर रजिस्ट्रेशन करते समय में आपको ये ध्यान देना है कि इसका कोड है 405 और 66 जो है वो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। और पर, क्योंकि ये सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्स, कोर्स है तो आपको पर सेमेस्टर थोड़ा ज्यादा फी देना पड़ेगा रेगुलर कोर्सेज के मुताबिक, तो सत्ताईस आठ सौ आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। तो सत्ताईस आठ सौ में आप b.Lib.I.Sc कर पाओगे। अब सुनो, अब आपको पढ़ना क्या है सर, तो ठीक है सर मैं बताता हूं आपको क्या पढ़ना है। तो आपको b.Lib.I.Sc के एंट्रेंस क्रैक करने के लिए बेसिकली जनरल नॉलेज का नॉलेज होना पड़ेगा, बेसिकली आपको पढ़ना पड़ेगा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, बेसिक लेवल आपको मैथ्स पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, बेसिक लेवल मैथ्स आपको पढ़ना पड़ेगा। एंड देन आपको इंग्लिश भी पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा कॉम्प्रिहेंशन और ग्रामर से क्वेश्चन आएंगे, एप्टीट्यूड से पूछे जाएंगे, logical reasoning, numerical and mental ability से, general science and basic computer से क्वेश्चंस रहेंगे। तो हमारे साथ जुड़ जाओ और आप, और हमारा जो कोर्स है वो बस 99 में है यार बच्चों, तो 100 रुपए दे के बस आप ये कोर्स खरीद सकते हो और आप चा-, अ, ये b.Lib.I.Sc के कोर्सेज कर सकते हो। इस कोर्स में आपको बहुत फायदे मिलेंगे, जैसे रिकॉर्डेड लेक्चर्स रहेंगे, आपको फ्री मॉक टेस्ट दिए जाएंगे और बाकी जानकारी के लिए आप हमारे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे आप लोग लिंक या नंबर जो प्रोवाइडेड है उस पे आप लोग कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.